दोस्तों रमस्कार मैं शुशिल पटेल आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अजोला की खेती में आप मनरेगा योजना से किस प्रकार लाब ले सकते हैं इसके साथ साथ आपको मैं यह भी बताऊंगा कि मनरेगा योजना में अजोला खेती के लिए जो एस्ट्रेक्चर तयार होता है उसकी कितनी लागत होती है एवं इसके निर्मान के सहे में हमें क्या क्या साउधानी बरतना चाहिए आपको तो सबसे पहले मैं यह बताता हूँ कि आजोला के खेती होती क्या है क्योंकि आजोला नाम सुनने ही से ही बहुत अटपटा से लगता है और जो लोग मनरेगा योजना में काम कर रहे हैं उसमें से 99% भी लोग नहीं जानते कि मनरेगा योजना में आजोला की खेती के ल होकर हरी चटाई की तरह दिखने लगता है अजोला में सभी प्रकार के मिनरल्स जिसे केल्शियम, आयरन, फास्थोरस, जिंक, कोबल्ड के त्यादी खनीज होते हैं इसको उगाने में किसानों को कोई खर्चा भी नहीं आता और उसका लाब भी पशु पालकों को मिलता है इसक प्रकार अजोला भी पशुओं के लिए ड्राइफ फूट के समान है जलिए हम आपको बताता हूँ कि मनरेगा योजना में हम किस प्रकार की अजोला के खेती लगा सकते हैं परन्तो इसके पूर में चाहूंगा कि यदि आप इस चैनल पे पहली बारा हैं तो प्लीज आप इ किसी प्रकार के प्रशनों और क्वरीज हों तो प्लीज आप कमेंट बाक्स में अवस्य लिखें मैं कोशिश करूँगा कि आपके प्रशनों का उत्तर दे सकूँ और आप यदि मनरेगा के अपडेट से समय समय पर पर परचित होना चाहते हैं तो देखें मेरा फेस्बुक क खेती के रिए इस्ट्रक्चर तयार होता है वह जो मनरेगा के 260 प्रकार के परिमिस्यल्पल काम है उसमें सामील है यहाप आप सीरियल नंबर 243, 244 और 245 पे देखिए मनरेगा योजना में अजोला की खेती दोनों रूप से स्विकरत होती है जैसे आप 243 पे देखेंगे त इसके रिपेर और मेंटरनेस के लिए भी राशी स्विकरत की जाती है आना कि यह यह वर्क नौन एनरम वर्क की शिरिया गया है परन्तु यह कार क्र içinde से को समद्धित होने के कारण इसकी प्रकार की कोई दिकते नहीं आती है यदि हम इसकी लागत की बात करें तो इसकी पर देखें तो इसमें तकरीवर 75,000-1,000,000 रुपए तक सुईक्रत होते हैं और यदि हम सामधाई कार के अंतरगत इसकी सुईक्रती की लागत देखें तो इसकी लागत जादा भी हो सकती है क्योंकि हर राज में जो ग्राम पंचायत को पावर से दिये गए है निर्मान कार कराने के लिए उसकी लिमिटेशन्स अलग-अलग होती है जैसे यदि हम मत्प्रदेश में देखें तो यहां की जो ग्राम पंचायते हैं उन्हें 15 लाग तक के निर्मान कार कराने की स्विक्रति शार्षन के और से प्रदान की गई है अर्था देदी कोई ग्राम पंचायत चाहे तो इस कार के लिए 15 लाग रुपए तक भी स्विक्रत करा सकती है यदि आप देखना चाहते हैं कि जिन राज्जों में यहां कार स्विक्रत हुए हैं उनकी लागत इत्यादी क्या होती है तो यह देखें मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था उसका मैं थम नेल दिखा रहा हूँ आप मेरे यूटूब चैनल पे जाके इस वीडियो के माध्यम से इसकी लागत इत्यादी के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसके निर्मार के समय हमें क्या क्या साउधानी बरतना चाहिए देखे जब भी आप इसका निर्मार करें तो जो आप वाटर टेंक बनाते हैं जिसे कई राज्यों में होदी या हलाव भी कहा जाता है उसकी चुडाई किसी भी परिस्तिती में 4 फीट से जादा ना रखें क्योंकि होता क्या है कि जब या जोला की खीरती हो जाती है तो इसे हाँस से ही निकालना पड़ता है तो यदि आप 4 फीट से जादा चुडाई रखेंगे तो इसे निकालने में आपको दिक्कत होगी दूसरा आप जब भी इसका निर्मान करें तो कोशिश करिए कि वरक्षों की छाओं के नीचे ही इसका निर्मान किया जाए क्योंकि धूप में यह जल जाती है और लाल पड़ जाती है जो पशों के खाने लाइक नहीं रहती है और यदि आप इसे खुले स्तान पर बनाते हैं तो इसे धूप से बचाने के लिए आपको अतरिक्त बैविस्ता करना पड़ेगी जिससे इसकी लागत में वरद्धी हो जाती है हलाकि जब भी इसका estimates बनाय जाता है तो उसमें इन सबी प्रगार का provisions किया जाता है अब चलिए आपको मैं इसके बीज के बारे में बताता हूँ प्रतेक राज की सरकारें निश्यल को रूप से बीज प्रदान करती हैं आशा करता हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा यह देखिए मेरे दोनों नमबर है पहला नमबर मेरा calling का है और दूसरा मेरा WhatsApp नमबर है आप कभी भी मुझसे संपर्क कर सकते हैं नमस्कार आप कुछी संना नमस्कार